जय हिंद दोस्तों, आज का क्लास 12 के लिए ये वीडियो बहुत जरूरी है. इस वीडियो में biology का 50 objective question होगा. आपका पहला question है. 1. आम के फल में खाने वाला भाग है. आपका सही answer कौन होगा option? A. बाहय फल भित्ती. B. मध्य फल भित्ती. C. अंतर फल भित्ती. D. इन में से कोई नहीं. आपका सही option होगा. B. मध्य फल भित्ती. आपका अगला question होगा. 2. समसूत्री विभाजन होता है. आपका सही answer कौन होगा option? A. काईक कोशिका में. B. चनन कोशिका में. C. A. एवं B. तोनो में. D. इन में से कोई नहीं. आपका सही option होगा. A. काईक कोशिका में. आपका अगला question होगा. 3. बिना निशेचन के फल बनाने की प्रक्रिया को कहते हैं. आपका सही answer कौन होगा option? A. पॉलिकार्पिक. B. पार्थिनोकार्पिक. C. पोमोकार्पिक. D. इन में से कोई नहीं. आपका सही option होगा. B. पार्थिनोकार्पिक. आपका अगला question होगा. 4. इन में से किसमें आंतरिक निशेचन नहीं होता है? आपका सही answer कौन होगा option? A. पक्षी, B. मेलिक, C. स्टन पाई, D. इनमे से कोई नहीं, आपका सही option होगा, B. मेलिक, आपका अगला question होगा, 5. द्विखंडन एक प्रकार का है, आपका सही answer कौन होगा option, A. काईक प्रवर्धन है, B. अल्यांगिक जनन है, C. इनमे से कोई नहीं, आपका सही option होगा, B. अ आंसर कौन होगा option, A. एक इडना, B. कंगारू, C. गाई, D. इनमे से कोई नहीं, आपका सही option होगा, A. एक इडना, आपका अगला question होगा, 7. इनमे से पूरे जीवन में एक ही बार पुश्पित होते हैं, आपका सही answer कौन होगा option, A. बांस, B. आम, C. तार, D. इनमे से कोई नहीं, आपका सही option होगा, A. बांस, आपका अगला question होगा, 8. निमनानकित में कौन विगुनित है, आपका सही answer कौन होगा option, A. पराग, B. आंड, C. A. तथा, B. D. यूपमनज, आपका सही option होगा, D. यूपमनज, आपका अगला question होगा, 9. किस फल का बीच चोल खाया जाता है, आपका सही answer कौन होगा option, A. शरीफा, B. लीची, C. जाइफल, D. इनमे से सभी को, आपका सही option होगा, D. इनमे से सभी को, आपका अगला question होगा, 10. समयुग की पाई जाती है, आपका सही answer कौन होगा option, A. शैवाल, B. आवरत बीजी, C. अनावरत चीवी, D. इनमे से सभी आपका सही option होगा A. शैवाल आपका अगला question होगा 11. अंट प्रजक निम्नानकित में कौन है? आपका सही answer कौन होगा option A. सर B. मगरमच C. मुर्गी D. इंग में से सभी आपका सही option होगा D. इंग में से सभी आपका अगला question होगा 12. निम्नानकित में से कौन सत्य फल है? आपका सही आंसर कौन होगा option? A. से. B. नाशपाती. C. काजुला. D. नारियल. आपका सही option होगा? D. नारियल. आपका अगला question होगा? 13. मुकुलन. द्वारा जनन किसमें होता है? आपका सही आंसर कौन होगा option? A. पैनिसिलियम. B. पारामिशियम. C. यीस्ट. D. इनमे से सभी में? आपका सही option होगा? D. इनमे से सभी में? आपका अगला question होगा? 14. निम्नानकित में कौन मिथ्या फल है? आपका सही आंसर कौन होगा option? A. से B. आम C. केला D. इनमे से कोई नहीं? आपका सही option होगा A. से आपका अगला question होगा 15. इनमें द्विखंदन किसमें पाया जाता है? आपका सही आंसर कौन होगा option? A. जलकुंभी B. कमल C. अमीबा D. सर आपका सही option होगा C. अमीबा आपका अगला question होगा 16. जे म्यूज बनते हैं? आपका सही आंसर कौन होगा option? A. खाइडरा में B. स्पंज में C. इस्ट में D. इनमे से सभी में आपका सही option होगा B. स्पंज में आपका अगला question होगा 17. लीची का खाया जाने वाला भाग कहलाता है आपका सही आंसर कौन होगा option? A. टे में B. गुरून पोष C. अध्यावरन D. बीज चोल आपका सही option होगा D. बीज चोल आपका अगला question होगा 18. बिना निशेचन के फल निर्मान को क्या कहते है आपका सही आंसर कौन होगा option? A. अप्यूगमन बात B. आसिंग जिनन C. अनिशे किचनन D. इनमे से सभी आपका सही option होगा C. अनिशे किचनन आपका अगला question होगा 19. निमनल इखित में सही का चुनाव करे आपका सही आंसर कौन होगा option? A. स्पॉंज का जूस पोर B. पैनिसिलियम में जिम्यूलस C. शेवाल में कोनिदिया D. हाइड्रा की कलिका बट आपका सही option होगा D. हाइड्रा की कलिका बट आपका अगला question होगा 21. निमन में से कौन विगुनित सनरचना है? आपका सही आंसर कौन होगा option? A. अंडानू B. शुक्रानू C. यूपमनज D. इन में से सभी आपका सही option होगा C. यूपमनज आपका अगला question होगा 22. जन से लेकर प्राकृतिक मृत्यों के बीच की अवस्था को कहते हैं आपका सही आंसर कौन होगा option? A. जीवन काल B. जीवन चक्र C. काहिक अवस्था D. सभी आपका सही option होगा A. जीवन काल आपका अगला question होगा 23. आकार की तथा आनुवनशी की रूप से समान जीवों को कहते हैं आपका सही आंसर कौन होगा option? A. क्लोन B. सोमा क्लोन C. कॉस्मिट्स D. साइब्रिट्स आपका सही option होगा A. क्लोन आपका अगला question होगा 24. अमीबा में प्रजनन किस प्रकार होता है? आपका सही आंसर कौन होगा option? A. कोनिदिया B. कलिका C. जिम्यूल्स D. द्विखंडन द्वारा आपका सही option होगा D. द्विखंडन द्वारा आपका अगला question होगा 25. पैनिसिलियम में प्रजनन होता है आपका सही आंसर कौन होगा option? A. कलिका B. विखंडन C. जिम्यूल्स D. कोनिदिया आपका सही option होगा D. कोनिदिया आपका अगला question होगा 36. मासिक चक्र किस में होता है? आपका सही आंसर कौन होगा option? A. बंदर B. कपी C. मानव D. सभी 27. निम्नल इखित में से किस में इस्ट्रस साइकल नहीं होता है? आपका सही आंसर कौन होगा option? A. गाए B. विडा C. बंदर की D. कुत्ता आपका सही option होगा C. बंदर की आपका अगला question होगा 28. निम्नल इखित में कौन विलिंगी नहीं है? आपका सही आंसर कौन होगा option? A. फीता क्रिमी B. कुत्ता C. जोंक D. स्पंज आपका सही option होगा D. स्पंज आपका अगला question होगा 29. अंट प्रजक है आपका सही आंसर कौन होगा option? A. मुर्गी B. सां C. मगरमच D. इनमे से सभी आपका सही option होगा D. इनमे से सभी आपका अगला question होगा 30. तोता का सबसे अधिकूम क्या है? आपका सही आंसर कौन होगा option? A. 90 वर्ष B. 25 वर्ष C. 500 वर्ष D. 140 वर्ष आपका सही option होगा D. 140 वर्ष J. हिंद आपका इतना ही question है D. 140 वर्ष